हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार CollegeUpdates में। तो देखिए, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली उन स्टूडेंट के लिए जिनके अपकमिंग एग्ज़ाम है, मतलब कि जिनके एग्ज़ाम हो गए एक दो तो वो अलग चीज़ है, जो आने वाले एग्ज़ाम है जैसे कि 6th semester के बीए प्रोग्राम के एग्ज़ाम या बीकॉम के एग्ज़ाम। तो आज मैं आपसे कुछ टिप्स आपको बताऊंगा जो Offline Exam में आपको Pass होने के लिए काफ़ी मदद करेंगे। और जैसा कि एग्ज़ाम देने से पहले इस, इस वीडियो को ज़रूर सुन ले या देख ले। और जैसा कि आपसे पता होगा Offline Exam हो रहे हैं और इसी Offline Exam में कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो काफ़ी कुछ गलत कर रहे हैं। मतलब कि मैंने कई स्टूडेंट के पास मेरे पास मैसेज आते हैं कि सर, वो कहते हैं कि सर कि हम जैसे चार क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन जब हम करते हैं तो हमारा जो टाइम है वो काफ़ी जल्दी ओवर हो जाता है। तो कुछ ऐसा बताइए जिससे हम फास्ट लिखें और सारे क्वेश्चन हम अटैम्प्ट कर पाए और हम पास हो जाएँ। ठीक है, तो सब कुछ जानकारी दूंगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे Telegram चैनल भी जरूर ज्वाइन कर ले। देखिए, पहली चीज़, Offline Exam आपके लिए नया नहीं है। ठीक है, पहले तो जब भी आप एग्ज़ाम देने जाओ आपके मन में एक यही क्वेश्चन होना चाहिए कि Offline Exam पहली बार दे रहे हो? जी नहीं, Offline Exam आप, आप स्टार्टिंग से देते हुए आ रहे हो। जब आप स्कूल लाइफ में तो भी आपने ऑफलाइन दिया था, तो कॉलेज लाइफ में कोई ऑफलाइन बड़ी बात नहीं है। ठीक है, तो पहली चीज़ ये सोच कर आप जाओ। दूसरी चीज़, जब भी आप एग्ज़ाम हॉल में बैठो उससे पहले आपके मन में सिर्फ एग्ज़ाम की बातें ही चलनी चाहिए। वैसे चल, चलती है हर एक के मन में, ठीक है। तो जब भी आप एग्ज़ाम करने बैठो, जो आपके सामने जो क्वेश्चन पेपर आता है, मतलब जो क्वेश्चन का जो सेट आता है आपके सामने, उनको पहले ध्यान से पढ़ो, वो बोल क्या रहा है। कई मैंने स्टूडेंट देखे कि वो दो तीन शब्द पढ़ लेते हैं, फिर उस वो अपने मन से देख लेते हैं, अरे ये तो मैं पढ़ के आया हूँ, ये तो मैं रट्टा मार के आया हूँ, ये तो वही है। बट ऐसा नहीं होता। क्वेश्चन पेपर में हमेशा क्वेश्चन एग्जामिनर घुमा के पूछता है, तो पहले पढ़ो वो पूछ क्या रहा है, वो विशेषता पूछ रहा है या बुराई पूछ रहा है। ठीक है, तो अगर पता चला वो पूछ विशेषता रहा है और आप बुराई लिख रहे हो, पूछ वो बुराई रहा है आप विशेषता लिख रहे हो, तो सबको पता है नंबर काफ़ी कम आएंगे, उसके नंबर मिलेंगे ही नहीं। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन पेपर पूरा पढ़ो, पाँच से दस मिनट आपको पढ़ने के लिए ही आपको निकालने हैं। पूरा क्वेश्चन पेपर रीड करो, एक पेन से टिक करो कौन कौन से क्वेश्चन आपको करने हैं। जोन सा पहले आए उसका क्वेश्चन नंबर डालो और पहले वो लिखना स्टार्ट करो। अब कई स्टूडेंट कहते हैं सर टाइम बहुत कम है, साढ़े तीन घंटा भी उनको कम लग रहा है। ठीक है, तो मैं आपसे यही कहूँगा, पहली चीज़ तीन घंटा, साढ़े तीन से साढ़े तीन घंटा आपके लिए कोई कम नहीं है। आधे घंटे के अंदर कोशिश करो एक क्वेश्चन हो जाए। अब आप कहे कहोगे कि सर कैसे होगा, आप लोग दस दस सीट्स भर के आ रहे हो। ऐसा मैंने कई स्टूडेंट के मुझे सुना है कि सर दस दस सीट्स भरने को कहा गया है, हमने किसी से पूछा था तो उन्होंने कहा था दस दस पेज भर के आओ तो तभी आप पाओ। ऐसा कुछ नहीं है, पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। मैंने भी डी यू से ही ग्रेजुएशन की हुई है, तो मैं आपको बता रहा हूँ पेज भरने से कुछ कुछ नहीं होता, सिर्फ आपका टाइम वेस्ट होता है। रामायण कोई नहीं पढ़ता वहाँ, ठीक है। आप कुछ भी लिख के आओगे रामायण कोई नहीं पढ़-, पढ़ेगा वहाँ पे, सब उनको पॉइंट वाइज आंसर चाहिए, ठीक है। तो आप कोशिश करो चार से पाँच पेजेस में इसे निपटा दो एक क्वेश्चन को, समझ लो चार से पाँच पेज। जैसे पहले प्रस्तावना लिखो, फिर उस, फिर उस, उसके जो भी थिंकर है किन्होंने क्या क्या विशेषता बताई, फिर उसकी व्याख्या करो, नीचे जाके भी लास्ट में निष्कर्ष लिख दो, फिर उसकी आलोचना कर दो। तो यही चार पाँच पेजेस में आपके पार्ट डिवाइड हो जाएंगे और आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे, आप ट्रस्ट करो, ठीक है। अब देखिए जब भी आप इस एग्जामिनेशन से पहले, जैसे आप मान लीजिए अभी एग्ज़ाम परसों का है, ठीक है, तो अभी से आप दो घंटे दिन में पढ़िए, यानी कि छः घंटे पढ़िए। दो घंटे पढ़ना कैसे वो मैं आपको बताऊं। जैसे पूरी बुक है, पूरी बुक नहीं पढ़नी होती है, पूरी बुक में से जैसे तीन सौ पेजेस की पूरी बुक है, उसमें सब सौ पेजेस ही इंपॉर्टेंट होते हैं जिनमें से क्वेश्चन एग्जामिनर बनाता है, बाकी तो इधर उधर की बातें होती है। तो कब कभी भी आप पढ़ो, जैसे आप पहला लेसन पढ़ रहे हो तो आप लेसन का जो चैप्टर है मेन उसी पे फोकस रखो और कहीं मत जाओ, क्योंकि पहले चैप्टर ऐसा होता है एक चैप्टर में कई चीज़ें लिखी रहती है, मतलब पूछता आपसे मेन ही है, ठीक है। मान लीजिए मैं एक आपको एक, एक हिंट देता हूँ, मान लीजिए जैसे पॉलिटिकल साइंस की मैं बताता हूँ, ठीक है, मैं आपको सिर्फ हिंट दे रहा हूँ। जैसे कि पूछा कि जैसे मार्क्सवादी का सिद्धांत पूछा, तो जैसे मार्क्सवादी का कोई चैप्टर है आपकी बुक में, तो उसी मार्क्सवादी के बारे में उदारवादी भी होगा, उदारवादी ने मार्क्सवादी के बारे में क्या कहा, पर वो आपको सिद्धांत ही पढ़ना है मार्क्सवादी का, पूछेगा वो ये नहीं पूछेगा उदारवादी ने उनके बारे में क्या कहा, ये तो दो तीन लाइनों में निपटा सकते हो। तो जब भी आप बुक पढ़ो हाईलाइट या पेंसिल का यूज करो, मेन मेन उन्होंने क्या कहा, रट्टा नहीं मानना है, सिर्फ आपको पढ़ना है, लिखना अपने शब्दों में, ये कोशिश करो, ठीक है। तो चार से पाँच पेजेस में आप लिख दोगे एक, एक का आंसर तो इनफ है, पास हो जाओगे। अब देखिए कॉमर्स वालों को मैं बताना चाहूँगा, आप बेसिक कैलकुलेटर वगैरह लेके जाइए, क्योंकि न्यूमेरिकल वगैरह पूछे जाते हैं, आपको अलाउ है, सॉल्व कीजिए, जो उनसे पहले आते हैं उनको कीजिए और आपका भी सही ठीक ठाक निकल जाएगा। अब देखिए जो इंग्लिश ऑनर्स वाले स्टूडेंट हैं, देखिए इंग्लिश ऑनर्स जो है उसमें पैराग्राफ लिखना होता है कहीं ना कहीं, उसमें पॉइंट वाइज नहीं चलता। तो अगर मैं पैराग्राफ की बात करूँ तो पैराग्राफ भी आपको दो से तीन पेजेस में, चार पेजेस में मैक्सिमम निपटा ही देना है, समझ लो पास हो जाओगे आप पैराग्राफ में भी। ये इंग्लिश ऑनर्स की कोई इतनी हार्ड चेकिंग नहीं होती, ठीक है, क्योंकि पिछले साल का भी रिकॉर्ड है, सब पास हो जाते हैं। तो एग्ज़ाम में जब भी आप बैठो, पहली चीज़ आपका फोकस ओनली एग्ज़ाम पे होना चाहिए। कई स्टूडेंट मैंने देखा है कि वो कहते हैं सर पहला दिन था, हमारा ध्यान उधर चला गया कि वहाँ कोई नकल दे दे, ये दे दे। नकल देखिए, नकल करना ना करना वो तो जब जैसा माहौल होता है वैसे आपको अपने ऊपर लेना है। अब माहौल ये है कि हाँ भाई बुक खोलने की इजाज़त है, कोई बाथरूम जा रहा है, बाथरूम में पर्चियाँ टुपका रहा है, ये है वो है, तो वो तो आपके ऊपर है। अगर आप कर पाओ तो वो तो आपके ऊपर है, इसमें तो ड्यू भी कुछ नहीं कर सकता, समझ लो ना। बाकी अगर ऐसा कुछ नहीं है, सेंटर बिल्कुल वैसा ही है कि हाँ भाई बहुत बहुत हार्ड चेकिंग है, सामने वाला तो बहुत खड़ूस है, थोड़ी गर्दन हिली और गर्दन धड़ से अलग हो गई, तो समझ रहे हो। तो मतलब एक तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। तो कुल मिला के बात यह है कि हिलने को जैसे मना किया जा रहा है और डर लग रहा है कि जैसे हिलूँगा तो मुझे निकाल देगा, रस्टिकेट कर देगा, तो उस इस टाइप टाइम पे आपको सब अपने एग्जाम पे ही फोकस करना है, ये नहीं देखना आगे पीछे क्या चल रहा है, ठीक है। और वाटर बोतल साथ में लेके जाओ, गर्मी काफ़ी है एग्जामिनेशन में, मैंने सुना कई स्टूडेंट गर्म भी हो जाते हैं क्योंकि ब्रेन आपका चलता है उस टाइम पे, ठीक है। तो स्टडी करके जाओ, आपका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा रहेगा। और मल्टी चॉइस सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, मल्टी चॉइस मतलब एक तरीके से ऑप्शनल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इसमें मिल रहे हैं, ठीक है। तो आप, आपको मुझे पता है आप कर लोगे, आप पास आउट हो, हो जाओगे आराम से, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण टिप्स है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो गलती स्टूडेंट करते हैं, गलती आप ना करें। दस दस पेजेस ना लेके सबसे बड़ी गलती यही करते हैं, दो तीन दो क्वेश्चन एक स्टूडेंट करके आया है। अभी पॉलिटिकल ऑनर्स का पेपर था, दो क्वेश्चन ओनली अटैम्प्ट किए उस बंदे ने, क्यों? दस दस पंद्रह पंद्रह पेजेस लिखने के चक्कर में उसे पता चला टाइम चला गया, सीट छीन ली गई। तो ऐसा मत करो, फेल हो जाओगे। दो आंसर के वैसे ड्यू बहुत कम नंबर देता है, पाँच करके आओ तो आप कुछ पासिंग की कुछ चांसेस बने, समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, ठीक है। बाकी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और सिलेबस कंप्लीट करके जाए, पढ़ के जाए। और क्वेश्चन ईजी आ रहे हैं, रिपीटेड ही आ रहे हैं, टेन ईयर वगैरह में इसे अगर आप कर गए हो तो भी हो जाएगा, बुक पढ़ के जाओगे तो भी अपने शब्दों में लिख लोगे। Thank you so much.